दोफ्तों आज किस वीडियों बात करेंगे जो इनवर्सिटी वा कॉलेज के चात्र है उनकी परिच्छा फे जुड़ी कुछ बड़ी अपडेट्स आई है उसके बारे में और कुछ जरूरी सुचना है उसके बारे में आप लोगों किस वीडियों बताने वाले हैं तो वीडियो को पूरा देखेगा चलिए स्टार्ट करते वीडियो को नमस्कार दोफ्तों मैं संदीव स्वागत है आप सब्सक्राइब करके रखेगा जिससे आने वाली वीडियो का नोटिविकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके यह ध्यान में रखेगा क्योंकि आप सब सब्सक्राइब नए यूटूबर आए तो वह गलत कर जाते हैं चाटरों के साथ उनको अफवाहों में डाल देते हैं इसे कंफ्यूज हो जाते हैं तो हम आपको बता दे कि आपको मालूम अगर हमाई चैनल से जुने तो कितने साल पुराना है और सभी को मालूम है कि यहां पर आप लोगों college और university से सम्मंदित बहुत important update प्रवाइट की जाती है हाला कि इसके बारे हम जाएंगे detail में नहीं आते हैं topic पर मैं आपको वही knowledge प्रवाइट करता हूँ जहां तक मुझे सही लगता है ठीक है चले बढ़ते हैं जो हम और भी बाते करेंगे ठीक है लिखाया कि HBTU संक्रमित चात्रों के बाद में होंगी परिच्छाएं आप सभी जानकारी के लिए में बता दूं कि यूपी राज्य में यानि कि उत्तर प्रदेश राज्य में एक इन्वर्शिटी है जिसका नाम है अवध इन्वर्शिटी आ आप सभी को मालूम है पूरी तरह से उसमें यह भी बताया गया था कि यह भी मालूम होना चाहिए कि लखनों बिस्विद्या ले कि जो कुछात्र होस्टल में रहे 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 थे तो उनमें क्या होगा कोविट शंक्रमित होगे लगभग लगव पच्चास चात्रा आप सभी को न्यूज मिली ही होगी ठीक है तो उसमें क्या फवाय उड़ने लगी कि अब लगभग लगभग परिच्छाएं अब नहीं होंगी एक्जाम केंसिल हो जाएंगे आप चात्रों को परमोट किया जाएगा लेकिन मैं आपको बता दूँ उसमें यह साफचाप कहा गया था क कि जो 17 जनूरी से परिच्छाएं होने वाले 17-31 तक ठीक है लगभभिस विद्याले में वह सारी समेश्टर अर्चों पिछ्छ दी वह अफ्थागित की जा रही है जल्द ही नया एक्जाम डेट की जो घूसडा होगी तो आपको इंफोर्मेशन कर दिया जाएगा यह बताय उन्होंने 20 जरू से परिच्छाय करने की बात कहिए तो बहुत सारी आ रहे कि परिच्छा होंगी नहीं होंगी तो मैं आपको बता दूँ जो कुछ अपको है उड़ रहे उस पर ध्यान मत दीजेगा आप लोग ठीक है अभी आरे मेलियू की तरफ से जैसे आप लोगों के एक परिच्छाय की होंगी कानफरम है दस परिच्छाय को नहीं कहा सकता लेकिन नभबे परसंट आप सभी के एक्जाम होंगे वह भड़े लेट हो या फिर थोड़ा जल्दी हों यह मैं कह सकता हूं कि परिच्छाय होंगी ठीक है हलाकि जो भी इन्वर्शिटी अपडेट्स द या फिर एक्जाम को अस्थाकित करने की बाद कही जाएगी तो हम आपको नोटिस के जरी इन फॉर्मेशन कर देंगे तब तक के लिए आप अपने एक्जाम की तैयारी करते रहें यह नहीं होने वाली हैं यह कंफरम है ठीक है लखनों वाले और मैं आपको बता दू कि पैच्छा फाम बरे जा रहे हैं तो इसके लास्ट डेट आप सभी को दो दीन ही है तो इससे सम्मंदित जो चात्र है वह अपने इनवस्टिटी कोले से कॉंटर्ट कर लीजे कि सर हम क्या करें क्या ना करें तो आपको जानकाई दे देंगे इसमें जानकारी आई है तो आप यह जानकारी है इस बीट्यू ने कहा कि संकमई चात्र के बाद में होंगी परिचाए यानि यह कह रहे है कि करो ना फेतर हमके चात्र हो गये उनकी परिच्छाएं नहीं होंगे और बागी की चात्र हैं तो यह सरासर गलत है यह इन्वर्सिटी की जो जैसे कि हमारे घर में क कम हो जाएगा फिर नहीं रहेगा तब परिषाय करा लिजेगा ठीक है यह मेरी इडवाइस है इस इनुवर्सिटी से आप लोगों को क्या लगता है कि कोवीड की जो फैल नहीं परिषाय होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए आप लोग कमेंट में अपनी राय जरूर फिराल जो भी जानकारी आएंगे हम आपको अब्डेट कर देंगे चैनल सब्सक्राइब करें रखेगा टेलेग्राम चैनल का लिए वीडियो की दिस्क्रिशन में मिलते हैं नेस्ट वीडियो में नेस्ट अब्डेट के साथ आप लोग हमाई चैनल से जुड़के यानिक एकजान की तैयारी करते रही है